नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने मंगलवार को विश्वास जताया कि राजग झारखंड में एक मजबूत सरकार बनाएगा, जहां भारतीय जनता पार्टी भाजपा हरियाणा के बाद अगली बड़ी हार की ओर बढ़ती दिख रही है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास प्रमुख ने यह भी कहा है कि वह राज्य में भाजपा के एक सीट की पेशकश से संतुष्ट हैं और उन्होंने उन अटकलों को खारिज कर दिया है कि इस सौदे से उन्हें अपमानित महसूस हुआ है। चिराग पासवान ने संवाददाताओं से कहा है कि ऐसे कई लोग हैं जो मेरे और प्रधानमंत्री के बीच दरार डालना चाहते हैं, वे कभी सफल नहीं होंगे। मैं यह कहना चाहता हूं कि हमारी पार्टी इस बात से न केवल खुश है बल्कि पूरी तरह संतुष्ट भी है कि भाजपा, जिसके साथ हमारा बिहार में गठबंधन है, ने झारखंड में भी हमें उचित सम्मान दिया है। उन्होंने कहा कि वह 24 अक्टूबर को झारखंड का दौरा करेंगे, जब उनकी पार्टी के उम्मीदवार जनार्दन पासवान, जो दो बार विधायक रह चुके हैं, नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। आगे उन्होंने कहा कि अपने उम्मीदवार की जीत सुनिश्चित करने के अलावा पार्टी अपने सहयोगियों को बेहतर प्रदर्शन करने में मदद करने के लिए रणनीति तैयार करेगी। आपको बता दें कि झारखंड में भाजपा सबसे ज्यादा झारखंड में भाजपा सबसे ज्यादा अड़सठ सीटों पर चुनाव लड़ रही है। उसके बाद आजसू पार्टी 10 और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जदयू दो है। राज्य में विधानसभा की कुल सीटें इक्यासी है। पासवान ने कहा कि हमें पूरा भरोसा है कि एनडीए झारखंड में मजबूत सरकार बनाएगी। कांग्रेस के नेतृत्व वाला भारतीय गठबंधन हरियाणा के बाद अपनी अगली बड़ी हार की ओर बढ़ रहा है। यह एक ऐसे मुख्यमंत्री के कारण बदनाम है जो जेल में रह चुका है। गठबंधन इतना टूटा हुआ है कि घटक दल सीटों के बंटवारे को लेकर लड़कर खुद को अपमानित महसूस कर रहे हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन फरवरी में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जेल गए थे। रिहा होने के बाद वे चंपई सोरेन को हराकर फिर से मुख्यमंत्री बन गए, जिन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा छोड़कर भाजपा का दामन थाम लिया था। झामुमो कांग्रेस, राजद और वाम दलों के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ा लड़ रहा है। पासवान ने यह भी कहा है कि उनकी पार्टी बिहार में लड़ाई के लिए पूरी तरह तैयार है, जहां अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं और अगले महीने पटना में एक विशाल रैली की योजना बनाई गई है। उन्होंने कहा कि ऐतिहासिक गांधी मैदान में रैली 28 नवंबर को आयोजित की जाएगी, जिस दिन मेरे दिवंगत पिता रामविलास पासवान ने लोक जनशक्ति पार्टी बनाई थी। मेरी पार्टी उस दिन चुनावी बिगुल बजाएगी और चुनावी माहौल में उतरेगी। अब से ठीक एक साल बाद हम चुनाव देखेंगे। अगर चुनाव थोड़ा पहले हुए तो शायद नई सरकार भी बनेगी। तो कुल मिलाकर चिराग पासवान ने झारखंड चुनाव को लेकर ये साफ कर दिया है कि भारतीय गठबंधन अपनी अगली बड़ी हार की ओर बढ़ रहा है और साथ ही यह भी स्पष्ट कर दिया है कि वह राज्य में भाजपा द्वारा दी गई एक सीट से संतुष्ट हैं और इस सौदे से अपमानित महसूस करने की अटकलों को खारिज कर दिया है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।